हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं विज्ञान का सेकंड यूनिट। यूनिट का नाम है विज्ञान के शिक्षा शास्त्र संबंधित मुद्दों के बारे में हम बात करेंगे। यूनिट आपका नौ नंबर का है। नौ नंबर प्राप्त करने के लिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं, आइए उनके बारे में बात करते हैं। एक एक बिंदु को समझते हुए चलते हैं। वीडियो आपको पूरा देखना है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। पहला प्रश्न देखिए, शिक्षा शास्त्र में किसका अध्ययन किया जाता है? तो सामान्यतः शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत शिक्षण कार्य की विधियों व कार्य नीतियों का अध्ययन किया जाता है। इसके अंतर्गत इसमें अध्यापन शैली और कार्य योजना का भी अध्ययन किया जाता है। तो ये प्रश्न ध्यान रखना है। दूसरा प्रश्न देखिए, विज्ञान शिक्षक को कक्षा में पाठ आरंभ करने से पूर्व किन बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए? अगर विज्ञान के आप शिक्षक हैं तो आप पाठ को आरंभ कैसे करेंगे? पहला बिंदु देखिए इसमें ज्ञात से अज्ञात की ओर। पहले आप क्या करेंगे, जो चीज़ें जो बातें बच्चों को ऑलरेडी आती हैं उनको समझाते हुए टॉपिक को स्टार्ट करेंगे और फिर अज्ञात बातें उनको बताएंगे। और दूसरा है सरल से जटिल की ओर बच्चों को ले जाएंगे, स्थूल से सूक्ष्म की ओर ले जाएंगे। स्थूल का मतलब है कि पहले मोटे मोटे टॉपिक्स उनको बताएंगे, बड़े बड़े टॉपिक्स उनको बताएंगे जो बच्चे आसानी से समझ सके, फिर उनको बारीक जानकारी देंगे, सूक्ष्म जानकारी देंगे। अनुभव से तर्क की ओर, पहले जो बालकों को अनुभव है उन सभी टॉपिक्स को रिवाइज करवाएंगे और फिर तर्क के आधार पर उनको बातें बताएंगे कि हाँ इस तरह से ये हो रहा है। और अगला पांचवा बिंदु है पूर्ण से अंश की ओर ले जाएंगे, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर ले जाएंगे। तो ये छह बिंदु आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं। अगर आप विज्ञान शिक्षक हैं और आपको पाठ का आरंभ करना है तो किन बिंदुओं का ध्यान रखना है, प्रश्न आ सकता है। इसके बाद में अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है, विज्ञान में अधिगम निर्माण में वे कौन-कौन से तरीके हैं जो विद्यार्थी को सीखने में मदद करते हैं? तो अवलोकन, वर्गीकरण, मापन, परिकल्पना करना, प्रयोग सेट करना और विवेचन करना आदि आपको ध्यान रखने हैं। और इसके बाद में चौथा प्रश्न है, विक्रम साराभाई साइंस सेंटर अहमदाबाद का मुख्य उद्देश्य क्या था? इस केंद्र का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों, शिक्षकों, शिक्षक प्रशिक्षकों और सामान्य जनता के बीच गणित और विज्ञान को लोकप्रिय करना था। विज्ञान के सिद्धांत, वैज्ञानिक विधियों, नवाचारी तरीकों को भी लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जाती थी। तो विक्रम साराभाई साइंस सेंटर के बारे में आपको ध्यान रखना है, अहमदाबाद का सेंटर है। और इसके बाद में अगला प्रश्न की बात करते हैं। पांचवा प्रश्न देखिए, समय प्रबंधन से आप क्या समझते हैं? क्या समय प्रबंधन से व्यक्ति उन्नति कर सकता है? इसका उत्तर देखिए, समय प्रबंधन वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति उपलब्ध समय का अधिकाधिक प्रयोग करता है, जिससे उसका समय नष्ट होने से बच जाता है। समय प्रबंधन व्यक्ति की योग्यता व कार्यकुशलता का परिचायक होता है। एक टाइम टेबल आप इसे कह सकते हैं, समय प्रबंधन करना। यह व्यक्ति को सुव्यवस्थित करने के साथ साथ उसे संतुलन को बनाए रखने में भी सहायक सिद्ध होता है। तो इस तरह से बिंदु ध्यान रखने हैं। इसके बाद में अगला प्रश्न है, वैध मानक क्या होते हैं? वैध मानक में देखिए, विज्ञान शिक्षक को किन वैध मानकों का ध्यान रखना चाहिए? इसमें देखिए, विज्ञान शिक्षक को प्रभावी शिक्षण के लिए अपनी कार्य योजना बनाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। इन्हें ही वैध मानक की संज्ञा दी जाती है। विज्ञान शिक्षक हेतु प्रमुख वैध मानक निम्न प्रकार हैं। पहला वैध मानक क्या है? संज्ञानात्मक वैधता। इसमें देखिए, जो विषय वस्तु हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं वो सीखने की आयु के अनुसार हो, जिसे उसे सहजता से समझ आ सके, बच्चा उसको सहजता से आसानी से समझ सके।
दूसरा है विषय वस्तु परक जो वैधता है उस बारे में बात करी गई है कि सरलीकरण के चक्कर में गलत तथ्य और अवधारणाएं सीखने वाले तक न पहुंचे, बल्कि उसको फैक्ट ही बताए जाएं, जो सच है वही बताया जाए। ज़्यादा सरल करके बताएंगे, मान लो सरल करते समय गलत हम जानकारी दे दें तो फिर बच्चा उसको गलत सीख लेगा। तो विषय वस्तु परक वैधता भी यहाँ पर होनी चाहिए। इसके बाद में अगला बिंदु है तीसरा बिंदु, प्रक्रिया की वैधता। इसमें देखिए ये अधिगम निर्माण के वो विविध तरीके हैं जो विद्यार्थी की सीखने में मदद करते हैं, इस तरह से ध्यान रखना है। और ऐतिहासिक वैधता क्या है कि विज्ञान को एक स्थैतिक चित्र की तरह विज्ञान को एक स्थैतिक चित्र की तरह पेश नहीं करना चाहिए, इसे ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में बताना चाहिए। और अगला पांचवा यहाँ पर वैधता क्या है, परिवेश संबंधित वैधता। विज्ञान की शिक्षा विद्यार्थी के लिए प्रासंगिक हो, उसके परिवेश से संबंधित भी हो। और अगला नैतिक वैधता क्या है, इसका अर्थ है कि विज्ञान शिक्षा ईमानदारी, वस्तुनिष्ठता, सहयोग, भय, पूर्वाग्रह से मुक्ति आदि मूल्यों को प्रोत्साहित करती होनी चाहिए। तो ये कुछ छह बिंदु आपको यहाँ पर भी ध्यान रखने हैं। इसके बाद में अगला प्रश्न आता है, बच्चों का पूर्व ज्ञान नए ज्ञान के सृजन में किस प्रकार से सहायक होता है। इस प्रश्न में देखिए, कक्षा में आने वाला हर विद्यार्थी अपने परिवेश से, अपने अनुभवों से कुछ ना कुछ ज्ञान लेकर के आता है, अपने परिवेश की जानकारी रखता है। और यह पूर्व ज्ञान एक हुक की तरह काम करता है जो नए ज्ञान अवधारणा को पकड़ने में मदद करता है। शिक्षक को बच्चों के पूर्व ज्ञान की था लेने के लिए कुछ कार्यनीतियों का सहारा लेना होता है और कार्यनीतियों में निर्देश देना, अवधारणा का परिचय करवाना, चर्चा करना, व्यक्तिगत विचार जानना, विद्यार्थियों को परस्पर सवाल जवाब के मौके देना आदि हो सकते हैं। और इनके माध्यम से शिक्षक ये जान पाता है कि बच्चा किस परिवेश से है और विज्ञान के बारे में उसे कितनी नॉलेज पहले से है। इतना आपको ध्यान रखना है इस प्रश्न में। और इसके बाद में हम बात करते हैं आठवां प्रश्न देखिए, विज्ञान विषय बच्चों की अभिरुचि के विकास के लिए आप क्या-क्या प्रयास करेंगे। इसमें देखिए, कक्षा में एक ऊर्जा से भरा माहौल हो तो पढ़ने सीखने का जोश दुगुना हो जाता है। बच्चों में अभिरुचि विकसित करने के लिए हम नित्य नए प्रयोग करेंगे। कभी कहानी, कभी चुटकुले, कभी चार्ट्स, कभी क्विज, कभी फ्लैश कार्ड, कभी पहेलियाँ, कभी भ्रमण, कभी चर्चा, कभी प्रतियोगिता, कभी अभिनय, कभी टीएलएम, तो कभी रोचक प्रश्नोत्तर द्वारा शिक्षण को रोचक बनाएंगे। इस तरह से बिंदु आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं। और अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आता है, विज्ञान शिक्षण में सकारात्मक सोच नजरिए का क्या महत्व है। सफल विज्ञान शिक्षण के लिए केवल शिक्षक में ही सकारात्मक सोच का होना आवश्यक नहीं है, अपितु विद्यार्थियों में भी इसका होना आवश्यक है, ताकि वे विज्ञान शिक्षण के प्रति एक नजरिया विकसित कर सके। सकारात्मक सकारात्मक सोच आपको रखनी चाहिए अपने एग्जाम के प्रति या अपने सब्जेक्ट के प्रति। ऐसी स्थिति में पूरी कक्षा में उत्साह व्याप्त होगा और विद्यार्थी परस्पर एक दूसरे से प्रश्न पूछ करके जवाब पर और विविध मुद्दों पर चर्चा करते हुए दिखाई देंगे। प्रत्येक विद्यार्थी अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं कर सकेगा अगर वो विषय के प्रति सकारात्मक सोच रखता है। अगर आप पहले से ही नेगेटिव सोच रखेंगे कि विज्ञान में मुझे कुछ भी नहीं आता तो फिर कुछ भी नहीं आएगा। अगर आप पहले से ही पॉजिटिव सोच रखते हैं कि मैं ये कर सकता हूँ या मैं इन टॉपिक्स को याद कर सकता हूँ, समझ सकता हूँ, तो फिर आप डेफिनेटली उसको याद कर पाओगे, समझ पाओगे। इतना आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके बाद में हम बात करते हैं दसवां प्रश्न, पूर्व ज्ञान की पहचान करके उसे नवीन ज्ञान से जोड़ने वाली प्रमुख विधियाँ कौन-कौन सी हैं। तो खेल विधि, गतिविधि द्वारा, घटना द्वारा, प्रश्नों द्वारा, कहानी के द्वारा, प्रयोग प्रदर्शन द्वारा, शैक्षणिक भ्रमण द्वारा, मस्तिष्क अवहेलन द्वारा, पूछताछ विधि और प्रोजेक्ट विधि। ये कुछ विधियां आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। पूर्व ज्ञान की पहचान करके उसे नवीन ज्ञान से जोड़ने वाली विधियाँ। इसके बाद में अगला प्रश्न है, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान के शिक्षा शास्त्र में अंतर कीजिए। पहला बिंदु क्या है? विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय की प्रकृति विभिन्न प्रकार की है, इसलिए दोनों में ज्ञान की जांच के तरीके और ज्ञान प्राप्ति के स्रोत अलग अलग हैं। दूसरा बिंदु, तुलनात्मक रूप से देखें तो विज्ञान के मुकाबले सामाजिक विज्ञान में ज्ञान के स्रोतों तक जाना मुश्किल होता है। तीसरा बिंदु, सामाजिक अध्ययन में विषय वस्तु के संदर्भ में बच्चों के खान पान रीति रिवाजों के संबंध में अनुभव अलग अलग होते हैं, लेकिन विज्ञान में ऐसा नहीं होता। चुंबकीय गुण संबंधित अवलोकन किसी भी जाति या धर्म के बच्चों के लिए एक जैसे ही होंगे। यहाँ पर ये बातें ध्यान रखनी है कि समाज में, हर समाज में अलग अलग नियम रूल होते हैं, बट विज्ञान में सभी जगह पर एक जो नियम लागू हो गया वो सभी समाज के लिए, सभी देशों के लिए वो एक ही नियम रहेगा। इस तरह से आपको बिंदु यहाँ पर ध्यान रखने हैं। और यहाँ पर आकर के हमारा सेकंड यूनिट कंप्लीट होता है। सेकंड यूनिट में दोस्तों इस तरह के प्रश्न ज़्यादा हैं, तो आपको थोड़ा सा फैक्ट्स पर ध्यान देना है और सभी प्रश्नों को समझने की कोशिश करनी है। आई होप आपने ठीक तरीके से सारे बिंदुओं को समझा है। जल्दी मिलेंगे हम अगले यूनिट के साथ। बाकी सभी इस पेपर के यूनिट्स को देखने के लिए प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाइए, वहाँ से आप अलग अलग यूनिट्स को देख करके अपनी एग्जाम तैयारी को अच्छी तरह से मैनेज कर पाएंगे। और आपकी पढ़ाई में इस वीडियो से थोड़ी भी मदद होती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching this video.